एफ लॉक और जो रोड जाता है वैसे यह रोड है और मेरे लेफ्ट सेट पर यह सारी गॉल्फ पोर्स के प्रेमिस सीजन और यह जो येलो लाइन बन रही है यह विसीकली मेट्रो लेन यानिके जो बिया टी लेन जो कर्पिटल समार्टे की में चार्सोफट रोड पर भी है और वैसे जो एक सो सिफट रोड हैं सारे उनके उपर बियाटी लेन है और यह 10 लेन रोड है 3 लेन 3 लेन जो बन गी है और 2 लेन जो सेट की भी उसके उन्होंने कॉमपेक्शन रेकर दी है यह रोड का जो अलाइनमेंट होती सीदी कर दी है कापिटिंग होना बागी है और यही रोड आगे जाके डिरेक्टली लिंक करती है मेन एफ ब्लॉक के साथ और एफ ब्लॉक के जितनी इंवेंट्री है वह इसी रोड के साथ लिंक रहते है मैं भी आपको जाके दिखा रहता हूं अचार यही रोड आगे जाके निकलती है मेन रिंग रोड की तरफ किलमेटर के फासले पे अब मेरे लेफ्ट साइट पे सारा जो है एच ब्लॉक आगे है और राइट साइट पे सारा एल ब्लॉक है यह रोड जो आपको नदर आ रहा है यह रोड सीधा जाकि सेक्टर एफ के साथ करेक्ट करते हैं इन इसक्टर एफ के साथ कहीं भी आपको करेक्टिविटी के लिए किसी छोटे रोड का इस्तमाल नहीं करना पड़ता जितने रोड है यहां पर वो सारे बड़े रोड है शुरू में 400 फुट रोड है पर एक्सोसी फुट रोड है उसके बाद यह वाला रोड एक्सोसी मैं गर जूम कर सकूँ कि यह गॉल्फ कोर्स के अंदर जो वाटर बाड़ी बनी है कुछ बाकी जो अलाइनमेंट आपको नज़ारी है सारी गॉल्फ कोर्स की है यह सारा गॉल्फ कोर्स आता है इसी रोड पर तीन हैली बैट्स बने में जब आर्मी चीफ और रेजिट जनल ने साइट विजट किया था कैपिटल स्मार्ट सेटी का तो इसी रोड सेक्सेस लेकर वाये थे और यह वह तीन हैली बैट्स है और लेफट साइट पर इस सारा गॉल्फ कोर्स आ गया यह सीधा आ आर्टी ओवर्सीज इस की यानिकर राइट साइट पर यह प्लॉट है यह वहले अरिया प्लॉट है और यह बनती है आपकी ग्रैंट जाम्या मस्जिद उसके साथ 50 बैट का हॉस्पिटल उसके साथ यह जो टैन कनाल यह यलो ली बिल्डिंग नजारी है टैन कनाल की हाई र अपना ओफिस है यह मेरे राइट सेट पर लीनियर पार्क शुरू हो गया है और लीनियर पार्क के अंदर यह कुछ काम भी हो रहा है और यह आ जाती है एक्च्छल प्लॉट के प्रेमिसिस यह आपको एक्च्छल प्लॉट के प्रेमिसिस मिल जाती है सेक्टर एफ की उसके पीछे बहुत नाल कार बनावा है और यह डबल रोड है इस तरफ यह रोड है इसके साथ इस तरफ यह रोड है और इसके साथ दूसरी तरफ भी रोड है मैं आपको अंदर जाके एकज़र प्लॉट की प्रिमसिस पर खड़ा कर वहां से वह गॉल्फ को बिदिखा रहता हूं अच्छा यह जो स्टुक्चर बन रहे हैं यह लीनियर पार्क के अंदर जो वह इल्युमिनेटिड वो नहीं हो तर जिस्ता के प्लांट्स होते हैं वह होती है यह एवरेज डोड है 50 फीट की इसके पर कार्पटिंग और असफार्ल अकाम बागी है बागी साइड पे जो वा यह स्टेट यूज करनी पड़ती है अभी यहां से मां गॉल्फ कोर्स का व्यू दिखाऊंगा गॉल्फ कोर्स की जितनी अच्छी विजिबिलिटी यहां से मिलती है शायद किसी और प्लॉट से मिलती हो याद रहे हैं यहां पर 36 फीट की हाइट अला एड होनी है भी अच्छा यह हम आगे प्लॉट पे कॉर्नर विद एक्स्टर लैंड वन काल की प्रॉपर्टी यह प्लॉट आ गया यह साथ रोड आ गया और यह साथ आपका गॉल्फ कोर्स आ गया अब गॉल्फ कोर्स को यह जो व्यू करता है नहीं यहां से वह यह व्यू बनता है मैं एक्जेक्ट आपको हूँ इस रोड से मैं चलके आया हूँ यह प्लॉट की प्रॉपर्टी होगी सारी और यह सारा वी इंग ऑपजट तुस्तान है तो अतनी विजिबिल्टी अच्छी नहीं मिलेगी लेकिन रहने केस्ट यह सारा गॉल्फ कोर्स यहां से विजिबल है और जब यहां पे बिल्डिंग बनेंगी 36 फिट हाइट उस प्याट होगी तो जार से पात है कि वह विजि और बैक साइट से जो व्यू बनता है वो यह वाला व्यू बनता है जो पहाड़ा को नजर आ रहे हैं बिल्डिंग पर जब हाइड निया बिल्डिंग जब बनेंगी कंस्ट्रक्शन होगी तो व्यू जब मजीद क्लेर हो जाएगा